सफल बने, समर्थ बने, पावन बने जीवन। मीठी मुरली सुन के पाए सुख सघन। आज का चिंतन, आज का चिंतन, आज का चिंतन, आज का चिंतन, आज का चिंतन।
ओम शांति। कल्प कल्प संगम युगे आने वाले शिव बाबा आकर हमें इस साकारी सृष्टि से निराकारी दुनिया में ले जाने वाले बाबा आज हम बच्चों को कह रहे हैं, अभी तुम अमरलोक की यात्रा पर हो। तुम्हारी यह बुद्धि की रूहानी यात्रा है जो तुम सच्चे सच्चे ब्राह्मण ही कर सकते हो। बाबा हम बच्चों को पूछ रहे हैं, अपने आप से वापस में कौन सी वार्तालाप करना ही शुभ सम्मेलन है? बाबा कह रहे हैं, अपने आप से बात करो कि हम आत्मा अब इस पुरानी छीछी शरीर को छोड़ वापस घर जाएँगे। ये तन कोई काम का नहीं, अब तो बाबा के साथ जाएँगे। आपस में जब मिलते हो तो यही वार्तालाप करो कि सर्विस वृद्धि को कैसे पाए, सबका कल्याण किस तरह हो, सबको रास्ता कैसे बताए। यही शुभ सम्मेलन है। बाबा ने बहुत प्यारा सा गीत याद किए हैं, दिल का सहारा टूट ना जाए, दिल का सहारा हाय टूट ना जाए, दिल का सहारा हाय टूट ना जाए। जब सर्वशक्तिमान बाबा मिला है तो दिल का सहारा अब नहीं टूट सकता है। बाबा कहते हैं, जो जिस कुल के होते हैं वो अपने कुल को जानते हैं, चाहे हम कुल वाले हों व अच्छा कुल वाले हों, हर एक अपने कुल को जानते हैं और समझते हैं कि इसका कुल अच्छा है। कुल कहो व जाति कहो, दुनिया में तुम बच्चों के सिवाय और कोई नहीं जानते कि ब्राह्मणों का ही सर्वोत्तम कुल है। पहला नंबर कुल कहेंगे तुम ब्राह्मणों का। ब्राह्मण कुल अर्थात ईश्वरीय कुल। पहले है निराकारी कुल, फिर आते हैं साकारी सृष्टि में। सूक्ष्म तन तो कुल होता नहीं।
ऊंचे से ऊंचा साकार में है। तुम ब्राह्मणों का कुल, तुम ब्राह्मण आपस में भाई बहन हो। बहन और भाई होने के कारण विकार में जा नहीं सकते। तुम अनुभव से कह सकते हो कि यह पवित्र रहने की बड़ी अच्छी युक्ति है। हर एक कहते हैं हम ब्रह्मा कुमार कुमारी हैं, शिववंशी तो सब हैं। फिर जब साकार में आते हैं तो प्रजापिता का नाम होने के कारण भाई बहन हो जाते हैं। प्रजापिता ब्रह्मा है तो जरूर रचता, एडप्ट करते हैं। बाप को लौकिक, अलौकिक, पारलौकिक कहा जाता है और प्रजापिता ब्रह्मा को अलौकिक बाप कहा जाता है। भक्ति मार्ग में तो है भगवान, कहते हैं है परमपिता आओ धरती पर। परमपिता सभी कहते रहते हैं, परंतु इस बाबा प्रजापिता ब्रह्मा जो हैं इनको कोई भी पुकारते नहीं है। यह बाबा भी होता है ब्राह्मण बच्चों का। उन दोनों को तो सब जानते हैं, बाकी ब्रह्मा में मूंझ पड़ते हैं क्योंकि ब्रह्मा तो है ही सूक्ष्म वतन में। बाबा कहते हैं यह भी किसी की बुद्धि में नहीं आता है कि सूक्ष्म वतन में प्रजा रच नहीं सकते। यह सब बातें बाप समझाते हैं। यह रूहानी यात्रा भी गाई हुई है। रूहानी यात्रा वो जहां से फिर लौट नहीं आना है। दूसरी यात्राएं तो सब जन्म जन्मांतर करते रहते हैं और जाकर लौट आते हैं। वो है जिस्मानी यात्रा, यह तुम्हारी है रूहानी यात्रा। इस रूहानी यात्रा करने से तुम मृत्यु लोक में नहीं लौटते हो। बाप तुमको अमरलोक की यात्रा सिखलाते हैं। वो कश्मीर तरफ अमरनाथ की यात्रा पर जाते हैं। वो कोई अमरलोक नहीं है, अमरलोक एक है आत्माओं का, दूसरा है मनुष्यों का, जिसको स्वर्ग अथवा अमरलोक कह सकते हैं। बाबा कहते हैं तुम अमरपुरी की यात्रा पर हो, पैदल जाने की वो शारीरिक यात्रा है, यह है रूहानी यात्रा। आज बाबा हम बच्चों को रूहानी यात्रा के बारे में समझा रहे हैं। जो सिखलाने वाला एक रूहानी बाप ही है, एक ही बार आके सिखलाते हैं। वो तो जन्म जन्मांतर की बात है, यह मृत्युलोक के अंत की यात्रा। यह तुम ब्राह्मण कुलभूषण ही जानते हो। बाबा कहते हैं वास्तव में यात्रा को भूलना नहीं चाहिए, लेकिन माया भुला देती है। इसलिए लिखते हैं बाबा आपकी याद भूल जाती है। अरे याद की यात्रा जिससे तुम एवर हेल्दी एवर वेल्दी बनते हो, ऐसी दवाई को तुम भूल जाते हो।
वो यह भी कहते हैं कि बाप को याद करना तो बड़ा ही सहज है, अपने साथ बातें करनी होती है कि हम आत्मा पहले सतो प्रधान थी, अब तमो प्रधान बन गई है। अब शिव बाबा हमको युक्ति तो बहुत अच्छी बताते हैं, बाकी अभ्यास करना है। आँख बंद कर विचार नहीं किया जाता। बाबा ने एक्ट करके दिखाई, ऐसे अपने साथ बात करो कि हम सत प्रधान थे, हम ही राज्य करते थे। अब आयरन एज का अंत है, तब बाबा आया हुआ है। बाबा हम आत्माओं को कहते हैं, मुझे याद करो, अपने घर को याद करो, जहाँ से आए हो, तो फिर अंतमति स्वगति हो जाएगी। तुमको वहाँ ही जाना है। बच्चों को सवेरे सवेरे उठ अपने से बातें अर्थात रूढ़ियान करनी चाहिए, विचार सागर मंथन करना चाहिए। किसी को समझाना होता है कि यह चौरासी जन्म का चक्र है, चौरासी जन्म कैसे लेते हैं, कौन लेते हैं, जरूर जो पहले आएँगे वही लेंगे। बाप ही आकर राजयोग सिखलाते हैं संगम पर। यह ही याद की यात्रा, तुम्हारी बुद्धि ही जानती है ये बातें। सिवाय ब्रह्मा मुख वंशावली ऐसा कोई मनुष्य नहीं होगा जिसके पास यह ज्ञान होगा। सब में सर्वव्यापी का ज्ञान भरा हुआ है। ये कोई नहीं जानते कि परमात्मा बिंदी है, ज्ञान सागर पतित पावन है। सिर्फ ऐसे ही गाते रहते हैं। गुरु लोग जो सिखाते हैं वो सत सत करते हैं, अर्थ कुछ नहीं समझते। उस पर भी विचार चलाते तो यह सत्य है या वा नहीं। बाप समझाते हैं, तुम बच्चों को चलते फिरते याद की यात्रा में जरूर रहना है, नहीं तो विकर्म विनाश हो नहीं सकते हैं। कुछ भी कर्म करते रहो परंतु बुद्धि में बाप की याद रहे। श्रीनाथ द्वारे में भोजन बनाते हैं तो बुद्धि में यह श्रीनाथ रहता है ना, बैठे ही मंदिर में है, जानते हैं कि हम श्रीनाथ के लिए बनाते हैं। भोजन बनाया, भोग लगाया, फिर घर वाले बच्चे आदि आते रहेंगे, वह भोजन बनाते मुख बंद बातें नहीं करेंगे। मनसा से कोई भी कर्म नहीं बनता है। वो श्रीनाथ के मंदिर में बैठे हैं, यहाँ तो शिव बाबा के पास बैठे हो, यहाँ भी बाबा युक्ति बताते रहते हैं। बच्चे कोई फालतू बात नहीं करना। तो बाबा आज धारणा में हम बच्चों को कहते हैं, आपस में शुभ सम्मेलन कर सर्विस की वृद्धि के प्लान बनाने, अपने और सर्व के कल्याण की युक्ति रचनी है। कभी भी कोई व्यर्थ बातें मतलब फालतू बातें नहीं करनी है। सवेरे सवेरे उठकर अपने आप से बातें करनी है, विचार सागर मंथन करना है, भोजन बनाते एक बाप की याद में रहना है, मनसा भी बाहर ना भटके यह ध्यान रखना है।
बाबा वरदान दे रहे हैं हम बच्चों को, विनाश के समय पेपर में पास होने वाले आकारी लाइट रूपधारी भव। विनाश के समय पेपर में पास होने व सर्व परिस्थितियों का सामना करने के लिए आकारी लाइटधारी रूपधारी बनो। जब चलते फिरते लाइट हाउस हो जाएँगे तो आपका यह रूप शरीर दिखाई नहीं देगा। जैसे पाठ बजाने वाले समय चोला धारण करते हैं, वो चोला जो उनको अभिनय करना होता है, कार्य समाप्त हुआ, चोला उतारा। एक सेकंड में धारण करो और एक सेकंड में न्यारे हो जाओ। जब यह अभ्यास होगा तो देखने वाले अनुभव करेंगे कि यह लाइट के वस्त्रधारी लाइट ही इन्हों का श्रृंगार है। बाबा जब हम बच्चों को स्लोगन दे रहे हैं, उमंग उत्साह के पंख सदा साथ हो तो हर कार्य में सफलता सहज मिलती जाएगी। तो आज की मुरली के अनुसार हम सम्मान लेंगे, मैं प्रीत बुद्धि परमात्मा की प्यारी आत्मा हूँ। मैं प्रीत बुद्धि परमात्मा की प्यारी आत्मा। ऐसे ही मुरली को और गहरी रीति से चिंतन करते हुए निरंतर विचार सागर मंथन करना है और बाबा मेरे साथ है, सर्वशक्तिवान साथ है, तो कोई भी किसी भी परिस्थिति से मैं डर नहीं सकती हूं। मैं आत्मा। मुस्कुराते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, पुरुषार्थ करते रहिए, खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति। शांति।